हेलो आपड़े प्रिवियस लेक्चर माझे डिसकस करेलो हतु यहतु प्लाणिंग नी डेफिनेशन हती यहमना नेच्चर्स हता हवे जी नेक्स्ट टोपिक आपड़े डिसकस करानों चेहीछे अब्जेक्टिवस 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 अब्जेक्टिव तो तम्हें जब objective छे जए system चे एस्टाबलिस्ट करती होगे आपड़े जए system एस्टाबलिस्ट करेली छे एना according आपड़े objective छे आपड़े केवा टाइप ना result छे आपड़े aim सूँचे आपड़े गोल सूँचे बिजनेस उनिट अन्थ बेजिस ओफ अबजेक्टिव छे एना बेजिस ओपर आपड़े नकी करी शके कि आपड़े गोल कई रीते आपड़े अपड़े गोल छे करी ते अची उथाई सक्से इना अधारे objectives ना अधारे गोल अधारे बदीज activity छे company नी production, selling, IT department नी activity छे अथवा तो research development नी activity छे तो इस अधारे बदीज activity छे company ना बदा छे department छे work कर से इन all type of business unit, their objective should be clear तो बदा टाइप ना business ना बदा ना objective छे clear होई तो NPो छे तो इनो objective होई कि society ने वधारे बदाखारे benefit ठाओ जोई profit organization होई तो इनो benefit एनो objective होई कि वधारे मा वधारे profit मड़े आपणी cost होची हावे शेरोल्डर ने बधारे माँ प्रोफिट मड़े तो आरी ते बधा जी जे बिजनेस यूनिट जे बधा बिजनेस यूनिट ना अलग-अलग अबजेक्टिव होई छे आने इकलीर होई छे क्या आज प्रकार नो आपड़े अबजेक्टिव छे इन रिस्की जर्नी अफ्ती बिजनेस यूनिट ख्लीयर अबजेक्टिव प्रूज तो आपड़े अबजेक्टिव छे आपड़े फ्लानिंग त्रू आगर चालवामा मदद करसे आपड़े जह आपड़े गोल शुदी पोच्वानु छे इना रस्तामा जटली पन आउड़ ज जर्णी ने रिस्क ओछो थाई सके ना चांसिस ओछा थाई सके एवो तमने clear objective चे यह तमने direct करी सक्सें with the help of the business objectives it is decided as to where the business unit wants to go and utilizing the available resources with business objective चे अपड़े बनावेला चे अथो business objective चे अपड़े set करेला चे इस वोग्जेक्टिव तो यह वोग्जेड करें business चे अगड़ चे गोल्स अचीव करना चे ना मटे इना पास चितला resources चे मेन, money, material, labor तो आचे resources चे नहीं आफ यूट्यी पासे इनो इरिसोर्से नो optimum यूज्स करीरी करीक चे चो optimum यूज्सक्षे तो आच मेस चे तो इनी 恐se च्च हो चे पिमद्यक्षा चे ज выпуск में तो करीसक्षा चे तो जुए निसली करीसक्षे चे जीमायाीら प्रौफित कम्पोनें चेही वह दारे राखी सकसे जना थी एने खुना बहुता बेनिफिट चेही थाई सकसे तो अब्जेक्टिव अब ती बिजनेस युनित वर्क एस लाइथाउस फोरी बिजनेस युनिट एंद प्रोवाइड कॉंस्टंट गाइडलान्स तु इट एस तु विच डारेक्शन श तम ने ख्याल होतों अपड़े डीवाड़ी अपणे जेके तावेजी अंग्लीष मायन लाइथाउस वर्क क करी चेही तो उब्जेक्टिव चाही युनिट चेही प्रोपरली वर्क करी शक्षे और तमारों जे अब्जेक्टिव चेही अचिव करी चया तमारों गोल ने अ अधमर से, for example, तो मैं लाइट होई तो तो मैं आगर सुँँचे, अगर सुँचे, अगर जानुचे नो रस्तों सुँचे, तमने देखाई सके, तो एविजर ते बिजनेस उनिट मा लाइठाउस तरीके नो वर्ग चे ये अब्चेक्टिव्स करे चे, and प्रोवाइड सुचेशन लेता हो, जाना बेजिक वेस्टिशन छे, अथा तो प्रेजेंट मा जे आपडे क्वेस्टिशन आपने थाई चेनो, आंसर छे आपने मडी सक्षे. In his book, Business Policy and Strategy, Shri Alan Prasad, जा एक्सपर्ट छे, has made clear the objective, जाने objective ने clear कर लो छे, that purpose or missions of the organization is a general enduring statement of the organization, the intent of which embodies the decision maker's philosophy, decision makers छेनी philosophy, अलग-अलग वेक्तियों छेनी philosophy अलग-अलग होई छे, बदा वेक्तियों पासे same knowledge होई, still बदा ना suggestions छे अलग-अलग होई छे, तो एक आपड़ा company ने एक image create कर से, implies कर से, कि जना थी आपड़ा project छे, organization प्रोजेक्ट छे, आपड़ा आगण वदारी शक्ये. The principles of business unit are also prepared on the basis of objectives, तो principles of business unit छे, आपड़ा प्रिपेर कही रीते करिये, तो objective ना basis उपर नकी करिये, कि आपड़ा objective आपड़ा principles आपड़ा होई छे, For example, आपड़ा business छे, साड़ी manufacturing नो छे, तो आपड़ा object एवो होँ छे, कि pollution नो थाओ जोए, तो pollution नो थाओ जोए, तो जे आपड़ा गंधु पाणी छे, निकड़े छे, एन्ने आपड़ा कही रीते नो निकाल करसू, तो एई आपड़ा planning छे वीचारववववववववव तो इप्रमाणे principles बना, पड़े इप्रमाणे तमारे आखी एक manufacturing नो जे छे, निसाथे साथे निकाल माटे नो पाणी छे, प्लानिंग छे, इकल वो पड़े, तो आरी ते principles छे के ना बेस दुपर बने, तो के objective ना बेस दुपर बने, तो objective ना बेस दुपर बने, तो objective of organization provide the guideline to the management, तो planning बनाऊचे, ओब्जेक्टिव बेस दुपर बना आनुचे, तो इप्जेक्टिव चे, guideline प्रोवाइड कर से, कि तमारे होए आगाड कईयों पाच छे, select करवानुचे, केटलू production करवानुचे, कई रीते production करवानुचे, केटला लोकोनी help लवानी चे, By concentrating on specific objective it can be made result oriented तो आपड़े specific objective चे ज oven पर concentrate करवानुछे तो जेना अउपर आपड़े उझाने चेंचे तके इ результат oriented जो objective थ्रू आपड़े काम करशो तो आपने result चे profit होए अपड़ो तो profit चे अजे थाही सक्षे तो आर इत आपड़े specific objective profit चे जिना उपर concentrate करशो तो आपड़ो जे रिजल्ट ओरिएंटेट छे मींस का आपड़ो जे रिजल्ट मेडवानु छे ये रिजल्ट छे आपड़ो इन टाइम मड़ी जासे On the basis of objectives only, the aim, strategy and the policy of organization are determined तो objective ना basis उपर आपड़ो जे strategy बनावेली छे, आपड़ो जे aim छे, जे आपड़ो गोल छे अथा अपड़ो पोलीसी बनावेली छे, strategy बनावेली होई कि optimum आपड़ा resources नो utilization थाओ छे, पोलीसी ये बनावेली छे, कि बधा व्यक्तिव छे, in time आवी जाओ छोई प्लस एने जे work करेलू छे, work छे, प्रोपरली थाओ छोई, कोई time छे, बगाड़ेलो नो उचोई, तो आपड़ी strategies, policies छे, ये आपड़े डिटर्माइन करी छे, only objective ना बेस उपर Peter F. Drucker has in his book, तो Peter F. Drucker छे, एना एनी बोग मा management नो एक planning objective छे, आपड़ेलो छे, that management through responsibility and practices has said that to know what business we have to start with its purpose, its purpose must lie outside the business itself तो आपड़े पिला business ने जानवानू, business ने जानसू, तो जापड़ेन objective छे, जानी सक्सू, और पर्पस छे, इस उचे, आपड़े अच्चिव करी सक्सू its purpose must lie outside the business itself, तो पर्पस छे, बिजनेस ने जानवानू, तो आपड़े अपड़े अपड़े पूरी करी सक्सू, तो एना माटे छे, आपड़े अपड़े अब्जेक्टिव छे, एकलियर हो जो in fact, it must lie in the society, since the business enterprise is an organ of the society, तो business छे, एक society नोच पाट छे, कानकी society ना लोको साथ रही नच काम कर से, बराबर छे, तो आरी ते, business छे, society नी अंदर अज छे, उकई शक्ये, there is only one valid definition of business purpose, to create a customer, तो society नी अंदर जेटा लोको छे, इज आपड़े वस्तू छे, पर्चेस कर से, जेती ये आपड़ा customer बनी जासे, तो आपड़े एक valid definition ये पण होई जोए, कि आपड़े customer ना benefit माटे पण, आपड़े strategy छे, planning छे, एरी ते बनाए, कि जेती customer ना पड़े प जेतीव छे, इज आपड़े decide करला चे, अलग-अलग एमने partition करेलू छे, first, manufacturer and distribute the economic goods and services for the customers requirement, तो आपड़े जे goods बनावेला चे, जे production करेलू छे, एनू आपड़े distribution कई रीते करसू, goods बनावेलू छे, अथा तो IT department छे, तो एने services बनावली छे, software बनावेला छे, तो एनू IT departments छे, customer ने, company ने, जेवा प्रकाना, software नी, जरूर वो, ए प्रमाणे, एना requirement प्रमाणे, customs, customs, बनावे देता हो छे, तो आपड़े जे produce करेलू छे, एनू आपड़े distribute करवानु छे, एने manage करानु छे, manufacture करनु छे, तो आपड़े कही रीते करसू, एक objective छे, सेट करला हो छे, के छे, customer ने requirement प्रमाणे करसे, next, provide the employment to the people, from the income obtained through the selling those things to the people, तो आपड़े पासे जे product छे, एने sell करसू, एना बदलाम आपने consideration माई लोको money छे, आपसे बराबर छे, तो आरी तो आपने purchase consideration माई लोको छे, एना थी आपने income छे, जनरे इठाचाँ अवे, ए income छे, एने आपड़ के आपड़ेने कई टाइप थी, आपड़ेने salary छे, आपणी छे, एने कई री ते benefit आपी शक्किये, तो objective of the company itself reveals its customer-oriented social approach, तो अबजेक्टी, company ना objective छे, इज छे, डिफाइन करसे, के customer-oriented ये product छे बनावे छे, जे customer ना health ने छे, नुक्षान नो करती हो, प्लस customer ने पन benefit थाओ आपड़े प्रोफित आपने मड़े छे, तो नी साथे customer ने पन गणवदा benefit छे थाओ जो, आरी ते socially connected things छे, के जे socially लोको छे जोड़ायला छे, एमने काई पन उक्षान नो था, आरी ते आपड़े बदा जी objective छे set करवाना छे, objective determined the business unit social responsibility towards the employee consumer and masses, तो जेटला लोको आपड़ अपनी नी business ने भी responsibility छे, के जो society ने benefit था, society ने जो de-benefit था तो pollution ने control नो करिश रखता हो, pollution ने आपड़े वदारे माँ वदारे चे, pollution करता हो, तो इने रोको उकाई री थे, environment ने नुक्षान पोचाड़िया छे, तो employee ने ने काम प्रमाणू consideration ना थी आपता, consumer ने standard quality ने थ objective creates a favorable condition for the business unit, through which the expectation of business unit are fulfilled, तो favorable conditions छे, क्रियेट करी सक्से, कही री थे, तो के business छे, एनी अंदर जेकला employee काम करी छे, ने favorable conditions तमें कही री थे, आपी शेको, fearless environment छे, तमें क्रियेट कर सो, तो यह इनना problem छे, तमने कही सक्से, जना थी तमें आनू solution ले आवी सक्सो, प्लस के business छे expectations छे एन employee पासे के efficiently work करें, तो इना मटे तमारे एनने जे consideration तमें salary आपो छो, इंक्रिमेंटल करवू पड़े, तो आरी ते जे favorable conditions create करवा माटे जेटला पड़ फेक्टर्स छे ने तमारे deeply जे थोट करी अने पछी तमारे एमने apply करवा पड़े, जना कि तमें favorable environment create करी सको, जे करु करु कर दो